कमजोर शरीर, वीकनेस, दुर्बलता, हाथ पैर दर्द, जोड़ों में दर्द का ताकतवर उपाय। दिन में एक बार लो, मस्त रहो। दोस्तों, कमजोर शरीर को ताकतवर और हेल्दी बनाने के लिए कई तरह के उपाय करने के बाद भी अगर आप इसमें सफल नहीं हो पा रहे हैं तो बिंदास होकर इस रेमेडी को फॉलो कीजिए। इसके रोजाना प्रयोग से आपको इन सभी प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाएगा। आपको इसके लिए ज्यादा कुछ नहीं करना है। आपको एक मुट्ठी काला चना लेना है, छह बादाम लेने हैं और इसे रात को साफ पानी में भिगो कर रख देना है। आप साफ पानी में भिगोना क्योंकि हमें पानी का इस्तेमाल भी करना है, इस पानी को पीना भी है। रात भर इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए और सुबह जब भी उठें, है ना, कोशिश कीजिए ब्रह्म मुहूर्त में उठने की। सुबह चार से पांच बजे उठने की कोशिश कीजिए और उठने के बाद सबसे पहले बासी मुंह, बगैर ब्रश किए, बगैर कुल्ला किए एक से दो गिलास हल्का गर्म पानी पीना है, यानी गुनगुना पानी पीना है। हल्के गर्म पानी में एक चम्मच आंवला पाउडर और एक चम्मच शहद मिलाकर पी लेना है। ध्यान रखिएगा कि शहद को पानी में डालकर गर्म नहीं करना है ना, हल्के गर्म पानी में इन दोनों को मिलाकर पीना है। कभी भी गर्म चीजों में शहद नहीं ऐड करते, ठीक है। इसे लेने के 10 मिनट में ही आप फ्रेश होने चले जाओगे। इसे लेने से पेट अच्छे से साफ होगा, भूख लगेगी और आपका डाइजेशन बेहतर रहेगा। इसके अलावा जिनकी भी शिकायत होती है कि हम कुछ भी खाते हैं शरीर को नहीं लगता है, वे लोग जरूर सुबह सुबह खाली पेट आंवले के साथ एक चम्मच शहद लिया करें। इसे लेने से आपका शरीर शुद्ध होगा, शरीर से जहरीले पदार्थ बाहर होंगे और आपका इम्यून सिस्टम, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगा। और सबसे अच्छी बात कि इसके बाद जो कुछ भी आप खाओगे सही से पाचन कर शरीर को उस चीज का पूरा न्यूट्रिशन देगा। इसके बाद क्या करना आपको, फ्रेश होने के बाद जो आपने चना और बादाम भिगोया था इसे ले लीजिए और साथ में लीजिए 10 ग्राम के आसपास गुड़। जी हाँ, बादाम के छिलके निकाल लेना है और गुड़ भी आपको ये डार्क वाला ही बाजार से लाना है, ये बहुत ही पौष्टिक होता है। और इसे चबा चबा कर आराम से इत्मीनान से खा लेना है, हड़बड़ी नहीं करना है खाने में, आराम से चबा चबा कर खाइए अच्छे से। जितना ज्यादा समय लेकर खाएंगे, चबा चबा कर खाएंगे, उतना ही अच्छे से ये डाइजेस्ट होगा। इसके पीछे का वजह ये है कि जब आप चबाते हो किसी भी चीज को तो मुंह में सलाइवा बनना शुरू हो जाता है, लार बनता है और यही लार डाइजेशन में हमें हेल्प करता है, इसे डाइजेस्टिव जूस बनता है। तो इसलिए कहा जाता है कि खाने को हमेशा चबा चबा कर आराम से ही खाना चाहिए। और इसका जो बचा हुआ पानी है, इस पानी को भी इसे खाने के बाद पी लेना है, है ना। और इसे लेने के आधे घंटे तक कुछ भी खाना नहीं है। आप तो जानते ही हो चना, बादाम और गुड़ के फायदों के बारे में। ये आपको अंदर और बाहर दोनों तरफ से फायदा देगा। वो कैसे, चलो बताता हूँ। वीडियो ज्यादा लंबा नहीं होने वाला है, मोटा मोटी फायदे देख लो। दोस्तों, अगर आप अपनी कमजोर इम्यूनिटी की वजह से जल्दी जल्दी बीमार होने से तंग आ चुके हो तो हर रोज आप सुबह सुबह चने और बादाम खाना शुरू कर दीजिए।
शरीर को सबसे ज़्यादा पोषण भीगे चनों से मिलता है और अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए रोज इसका सेवन कीजिए। इसका शरीर पर पड़ने वाला असर आप बहुत जल्दी देख पाएंगे। इसे खाने से दिमाग तेज होता है, खून साफ होता है, जिससे चेहरे पर भी निखार आता है। और अगर शरीर में बहुत ज़्यादा फैट जमा हुआ है, एक्स्ट्रा फैट है, तो इससे भी आपको धीरे धीरे छुटकारा मिल जाएगा। हाँ, मैं ये नहीं कह रहा कि आपको बस खाने से मोटापा कम हो जाएगा तुरंत। आपको ये खाना भी है और साथ में थोड़ा बहुत एक्सरसाइज भी करना है, तो मोटापे से धीरे धीरे आपको छुटकारा मिलेगा। दोस्तों, भीगा चना बादाम रोज खाने से आपको ताकत मिलती है, साथ ही एनर्जी का बहुत ही अच्छा सोर्स है। इससे आपकी मांसपेशियां मजबूत होती है, शरीर की कमजोरी दूर होती है। और वैसे आज हम जो भी लंच या डिनर में खाते हैं उससे हमारे शरीर को पूरा पौष्टिक तत्व नहीं मिल पाता जो शरीर को चाहिए होता है। आप चना बादाम के साथ गुड़ खाओगे तो ये पूरे दिन का न्यूट्रिशन पूरा करेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आप लंच या फिर डिनर स्किप कर दो। आपको टाइम पे खाना खाना है, जो भी घर पे बना हो उसे खाइए। इसके अलावा दोस्तों, ये स्किन की एजिंग को दूर करता है। इसे लगातार लेते रहने से आप जल्दी बूढ़े नहीं होंगे। इसको आप खाएंगे तो दिमाग स्वस्थ रहेगा, मानसिक थकान दूर होगी। पुरुषों की कमजोरी से जुड़ी समस्याओं का आसान सा उपाय है। सुबह खाली पेट चना बादाम गुड़ खा लीजिए और इससे पहले जो आपको बताया आंवला और शहद एक गिलास गुनगुने पानी में डालकर पीना है, इसे भी लीजिए। इन दोनों रेमेडी को करेंगे तो इससे आपका वीर्य बल बढ़ेगा, है ना, साथ ही पतलापन दूर हो जाता है। जिन्हें भी मानसिक शारीरिक रूप से कमजोरी है, थकान महसूस करते हैं, तो वे लोग जरूर इस रेमेडी को फॉलो करें। इसके अलावा दोस्तों, जो लोग फौज या पुलिस में जाने की तैयारी कर रहे हैं, स्पोर्ट्स में हैं, वे लोग इसका लगातार दो से तीन साल तक सेवन करें। इससे उनकी शारीरिक क्षमता, दौड़ने की क्षमता में जबरदस्त बढ़ोतरी होगी। इसे हर इंसान को खाना चाहिए जो हमेशा स्वस्थ और मजबूत रहना चाहते हैं। लड़के लड़कियां दोनों की ही बात कर रहा हूं, है ना, दोनों को ही बराबर फायदे मिलेंगे। इसके अलावा भी बहुत से फायदे हैं दोस्तों। सौ बात की एक बात कहूं तो ये रेमेडी आपको हेल्दी रखने के साथ साथ खूबसूरत और जवां बना रखेगा। तो दोस्तों मैं चलता हूं, इस वीडियो को जरूर लाइक और शेयर करना और इस रेमेडी को फॉलो करना और कमेंट्स कर बताना कि आपको इसका रिजल्ट कैसा मिला। तो कल एक नए वीडियो नए जानकारी के साथ मिलता हूं। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।